दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में जानकारी देंगे कि ICICI platinum credit card के लिए कैसे अप्लाई करें, इस कार्ड की ज्वाइनिंग फ़ीस क्या है और इसकी एनुअल फ़ीस क्या है, इन सभी के बारे में आज हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वेबसाइट का लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लिंक पे क्लिक करेंगे, आपके सामने वेबसाइट का कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं lifetime free platinum chip credit card. ये life time free credit card है। इस Credit Card के लिए आपको कोई भी ज्वाइनिंग फ़ीस, कोई भी एनुअल फ़ीस नहीं देनी है। इस Credit Card में आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर ऑफ भी मिल जाता है और इस Credit Card में आपको कई सारे गिफ्ट वाउचर और पेबैक पॉइंट की भी आपको इसमें बेनिफिट मिल जाएगा। इस Credit Card के और भी आप बेनिफिट देखने के लिए, ऑफर देखने के लिए आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको और भी इसके स्पेशल ऑनलाइन ऑफ़र देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि अगर आप इस Credit Card से अमेजॉन प्लेटफॉर्म पे शॉपिंग करते हैं तो आपको इसमें पंद्रह परसेंट का कैशबैक मिल जाएगा अगर आप पंद्रह सौ रुपये से ज़्यादा प्लेटफॉर्म पे शॉपिंग करते हैं। तो इसमें आपको कई सारे और भी आपको यहाँ पे ऑनलाइन ऑफ़र देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि Lucius, Spar super market, Swiggy, EaseMyTrip, Croma, Tata C L Q. तो इसमें आपको कई सारे और भी आपको इसमें कैशबैक पॉइंट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे देखने को मिल जाएंगे। Credit Card apply करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं fill in your details to check your ICICI bank credit card eligibility. तो यहाँ पे आप डिटेल फिल करेंगे तो आपकी यहाँ पे एलिजिबिलिटी चेक की जाएगी। अगर आप Credit Card के लिए एलिजिबल होंगे तो आपका यहाँ पे Credit Card अप्रूव कर दिया जाएगा। एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए यहाँ पे आप डिटेल फिल करेंगे तो डिटेल में आप सबसे ऊपर सिटी आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप किस सिटी में रहते हैं तो यहाँ पे आपको अपना सिटी का नाम इंटर कर देना है। सिटी नेम इंटर करने के बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको कैलेंडर मिल जाएगा। तो यहाँ से आप अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ इंटर करने के बाद सैलरीड आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टाइप ऑफ एम्प्लॉयड में अगर आप सैलरी लेते हैं, प्राइवेट या गवर्नमेंट कंपनी में जॉब करते हैं तो यहाँ पे आप सैलरीड सेलेक्ट करेंगे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, प्रोफेशनल, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस है तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। तो जो भी आपका टाइप ऑफ एम्प्लॉयमेंट है तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे मंथली टेक होम सैलरी, तो आपकी मंथली सैलरी आपके घर में कितनी आती है तो यहाँ पे आपको मंथली सैलरी इंटर कर देनी है। और यहाँ पे सैलरी मोड में अगर आपकी सैलरी कैश या चेक के ज़रिए आती है तो यहाँ पे आप कैश या चेक सेलेक्ट करेंगे। अगर आपकी सैलरी अकाउंट ट्रांसफ़र आती है तो यहाँ पे आप अकाउंट ट्रांसफ़र सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड नंबर इंटर करेंगे। और यहाँ पे रिलेशनशिप विद ICICI bank आप इस पर क्लिक करेंगे। आपका ICICI में सैलरी अकाउंट है या सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट है, अगर आपने ICICI से होम लोन लिया है, कार लोन लिया है तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका ICICI bank के साथ कोई भी रिलेशनशिप नहीं है, आपका ICICI bank में कोई भी अकाउंट नहीं है, आपका अदर बैंक में अकाउंट है तो यहाँ पे आप नो रिलेशनशिप सेलेक्ट करेंगे।
और यहाँ पे आप नेम इंटर करेंगे तो आपका पैन कार्ड के ऊपर क्या नाम है आप यहाँ पे नाम इंटर करेंगे। और यहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी इंटर करेंगे और यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। आप यहाँ पे ओटीपी इंटर करेंगे। ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ पे company pick from our list, तो यहाँ पे बैंक की तरफ से कुछ यहाँ पे लिस्टेड कंपनी है, तो यहाँ पे आप जिस कंपनी में जॉब करते हैं तो यहाँ पे आपको नाम इंटर कर देना है। तो जैसे कि अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉयड है तो यहाँ पे आप गवर्नमेंट टाइप करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे गवर्नमेंट सेक्टर की यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी। तो जो भी आप जिस सेक्टर में जिस कंपनी में जॉब करते हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ आप बॉक्स पे टिक करेंगे I agree to ICICI bank term and condition. अब आप यहाँ सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं congratulation you are eligible for an ICICI bank credit card. अगर आप Credit Card के लिए एलिजिबल होंगे तो यहाँ पे लिख के आ जाएगा you are eligible. अगर आप Credit Card के लिए एलिजिबल नहीं होंगे तो यहाँ पे sorry you are not eligible for ICICI bank credit card लिख के आ जाएगा। अगर आपका इस क्रेडिट स्कोर 750 से ज़्यादा है तो आप आसानी से Credit Card के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं our representative will get in touch with you shortly. तो बैंक की तरफ से जल्दी रिप्रेजेंटेटिव आपसे कांटेक्ट करेंगे, आपसे यहाँ पे डिटेल वेरीफाई करेंगे और आगे का स्टेप्स बताएंगे। तो आपसे यहाँ पे डॉक्यूमेंट कलेक्ट करेंगे। अगर आप आईसीआईसीआई कस्टमर हैं तो यहाँ पे आपका जल्द ही अप्रूव कर दिया जाएगा Credit Card. अगर आप अदर बैंक कस्टमर हैं तो यहाँ पे आपको थोड़ा टाइम लग सकता है, केवाईसी आपकी यहाँ पे वेरीफाई की जाएगी। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने के बाद इसमें दो से तीन हफ्ते का टाइम लग सकता है ICICI credit card approve होने में। ICICI credit card approve होने के बाद आपके होम एड्रेस पे Credit Card डिलीवर्ड कर दिया जाएगा। तो ऐसे दोस्तों आप ICICI platinum credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।